हेलो, तो चलिए आज बना लेते हैं छोले चाट। छोले चाट बनाने के लिए छोले को मैं रात भर भिगा के रखी थी। फिर उसमें मैं पानी डाल दूँगी, नमक, हल्दी और डाल दूँगी आलू और थोड़े से खड़े मसाले। कुकर को पाँच सीटी आने तक पका लेंगे। ये देखिए आलू अच्छे से पक गए हैं, छोले भी पक गए हैं। अब इमली चटनी झटपट बनाने के लिए मैंने गर्म पानी में इमली भिगा कर रखा था और उसमें डाल दिया था गुड़। ये देखिए गुड़ घुल गए हैं और इमली फूल गई है। अब हम इसे उबालने के लिए पाँच से सात मिनट तक रख देंगे। और मैं यहाँ पर रोस्ट कर रही हूँ जीरा, इसको भी मैंने पीस कर जीरा पाउडर बना लिया है। अब उसी जार में मैं बना रही हूँ ग्रीन चटनी। उसके लिए मैंने एक मुट्ठी धनिया लिया है, छोटा सा लिया है जिंजर और जस्ट हाफ लिया है मैंने पुदीना के पत्ते और थोड़ा सा नमक लूँगी और नींबू डाल दूँगी और ग्रीन चिली, इन्हें पीस लूँगी। तो चलिए दही भी तैयार कर लेते हैं। तो दही को अच्छे से फेंट लिया है, उसमें मैं डाल दूँगी दो चम्मच शक्कर, जीरा पाउडर और नमक। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए इमली के पानी बॉईल हो चुके हैं। अब मैं इसे छान कर इमली चटनी बना लूँगी। उसमें डाल दूँगी काला नमक, जीरा पाउडर और चाहिए तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो चलिए छोले को रेडी करते हैं। मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल, उसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये थोड़ा सा अच्छे से भुन जाए तो उसमें सूखे मसाले डाल देंगे, हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर भी डाला है और जीरा पाउडर भी डाली हूँ। थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं और चाट मसाला पाउडर भी आप डाल सकते हो। तो थोड़ा सा आलू में मैश करने के बाद, इसे मिक्स करने के बाद अब मैं डाल दूँगी छोले को। तो इसे मैं थोड़ा देर फ्राई करूँगी थोड़ा सा पानी डालकर। सब रेडी हो गया है। चलिए अब सर्व करते हैं गर्मा गर्म छोले चाट। तो उसके लिए हमने ले लिया है छोले को, जो मिक्सचर बनाया था उसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा प्याज और इमली चटनी। उसे मैंने थोड़ा सा पतला बनाया था ताकि ये थोड़ा गीला रहे। उसके बाद दो चम्मच मैंने डाला इमली चटनी और डाल दूँगी दही। दही को इस तरह से फैला लेंगे, मीठी दही जो हमने बनाई थी वो। उसके बाद थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा ग्रीन चटनी, थोड़ा सा काला नमक, चाट मसाला पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च से इसे हम डेकोरेट कर लेंगे। इसके ऊपर सेव पापड़ी या फिर सेव पापड़ी नहीं है तो आप जो पापड़ होता है उसे ड्राई रोस्ट करके भी इसके ऊपर फैला सकते हैं। तो लीजिए गर्मा गर्म चाट, छोले चाट तैयार हैं बिना आलू टिक्की के। कभी आलू टिक्की बनाने का मन नहीं करता तो इस तरह के छोले चाट बना सकते हैं। I hope video पसंद आया है। आया है तो लाइक कीजिए। Bye bye, thank you.